एक बार एक हंस और हंसिनी हरिद्वार की सुर्मे वातावरन से भटकते हुए उजडे, वीरान और रेगिस्तान के इलाके में आ गए। यहाँ ना तो जल है, ना जंगल, ना ही ठंडी हवाई है। यहाँ तो हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा। भटकते भटकते शाम हो गई, तो हंस ने हंसिनी से कहा कि किसी तरह आज की रात बिता लो, सुबह हम लोग हरिद्वार लौट चलेंगे। रात हुई तो जिस पेड़ के नीचे हंस और हंसिनी रुके थे, उस पर एक उल्लू बैठा था, वो जोर से चिलाने लगा। हंसिनी ने हंस से कहा, अरे यहां तो रात में भी सो नहीं सकते, ये उल्लू चिला रहा है। हंस ने फिर हंसिनी को समझाया कि किसी तरह रात काट लो, मुझे अब समझ में आ गया है कि ये इलाका वीरान क्यूं है, ऐसे उल्लू जिस इलाके में रहेंगे वो तो वीरान और अगलीफ हुई, मुझे माफ कर दो। हंस ने कहा, कोई बात नहीं भाईया, आपका धन्यवाद। ये कहकर जैसे ही हंस अपनी हंसिनी को लेकर के आगे बढ़ा, पीछे से उल्लू चिलाया, अरे हंस, मेरी पतनी को लेकर कहा जा रहे हो। हंस चौका, उसने कहा, आपकी पतनी? अरे भाई, ये हंसिनी है, मेरी पतनी है, मेरे साथ आई थी, मेरे साथ जा रही है। उल्लू ने कहा, खामोश रहो, ये मेरी पतनी है। दोनों के बीच विवाद बढ़ गया, पूरे इलाके के लोगे कत्र हो गए, कई गाउं की जनता बैठी, पंचायत बुलाई गई, पंच लोग भी आ गए, बोले, भाई किस बात का विवाद है? लोगों ने बताया कि उल्लू कह रहा है कि हंसिनी उसकी पतनी है और हंस कह रहा है कि हंसिनी उसकी पतनी है। लंबी बैठक और पंचायत के बाद पंच लोग किनारे हो गए और कहा कि भाई बात तो यही सही है कि हंसिनी हंस की ही पत्नी है लेकिन ये हंस और हंसिनी तो अभी थोड़ी देर में इस गाउं से चले जाएंगे हमारे बीच में तो उल्लू को ही रहना है इसलिए फैसला उल् पत्नी है और हंस को ततकाल गाव छोड़ने का हुक्म दिया जाता है ये सुनते ही हंस हैरान हो गया और रोने चीखने और चलाने लगा कि पंचायत ने गलत फैसला सुनाया उल्लू ने मेरी पत्नी ले ली रोते चीखते जब वो आगे बढ़ने लगा तो उल्लू ने आवा आप ही की पत्नी है और हमेशा रहेगी लेकिन कल रात जब में चला रहा था तो आपने अपनी पत्नी से कहा था कि ये इलाका उजड़ा और वीरान इसलिए है क्योंकि यहां उल्लू रहता है मित्र ये इलाका उजड़ा और वीरान इसलिए नहीं है क्या उल्लू रहता है यहां पर ऐसे पंच रहते हैं जो उल्लू के हक में फैसला सुनाते हैं शायद 65 साल के आजादी के बाद में भी हमारे देश की इस बुरी दशा का मूल कारण यही है कि हमने उम्मिदवार की योग्यता न देखते हुए हमेशा ये हमारी जाती का है, ये हमारी पार्टी का है इसके आधार पर अपना फैसला उल्लों के ही पक्ष में सुनाया है देश की बधाली और बुरी हालत के लिए कहीं न कहीं हम भी जिम्मिदार है तो दोस्तों इस कहानी के बारे में सुनकर आपको क्या लगता है कॉमें सेक्षन में लिखकर के जरूर बताए लाइक आलरीडी कर दिया है तो शेर करना न भूले और हमेशा ऐसी कहानियों के लिए इंस्पाइरिंग कहानियों के लिए हमारे पेज को फॉलो करे मिलेंगे बहुत चल्दी ही तब तक के लिए आपसे कहूंगी धन्यवाद